हाँ गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। तो हम लोग वो पढ़ रहे थे, क्या बोलते हैं, Ve Aankhen, Sumitranandan Pant की। तो यहाँ पे हम लोग थे कि बिना दवा दर्पण के घरनी स्वर्ग चली आँखें आती भर। कहते हैं कि ऐसा उस किसान के पास किसान विवश था कि वो दवाई तक नहीं अपनी घरनी से मतलब पत्नी को करवा पाया और वो उसका देहावसान हो गया। कहता है कि आँखें मेरी भर आती हैं उस समय को स्मरण करके, स्वर्ग चली आँखें आती भर, देख रेख के बिना दूध मोही बिटिया दो दिन बाद गई मर। और कहते हैं कि मेरी घरनी की मृत्यु होने के पश्चात मेरी दो दिन की बिटिया थी, उसकी कोई देख रेख करने वाला नहीं था, जिसके कारण वो भी मर गई। घर में विधवा रही पतोह, लक्ष्मी थी यद्यपि पति घातिन। कह रहे हैं कि घर में इसकी विधवा पतोह इनकी थी, कह रहे हैं वो लक्ष्मी तो थी लेकिन पति घातिनी हुई। कैसे? पकड़ मंगाया कोतवाल में डूब कुएँ में मरी एक दिन। पत्नी के ही कारण उसके जो है कि क्या बोलते हैं बेटे की मृत्यु हो जाती है, जिसको कहता है कि जब वो विधवा हो जाती है, घर में रहती है, तो कोतवाल ने उसको पकड़ के मंगाने को भेजा और वो अपनी जो है कि क्या बोलते हैं आबरू बचाने के लिए वो कुएँ में कूद के अपनी जान दे देती है। और कहते हैं कि मान लो पत्नी मर गई, आगे कहते हैं खैर पैर की जूती जोरू नहीं सही एक दूसरी आती, पर जवान लड़के की सुध कर सांप लोटने लोटते फटती छाती। कहते हैं यहाँ पे ये पत्नी को जो है कि पैर की जूती कहते हैं, जूती कह के संबोधित करते हैं। कहते हैं कि खैर पत्नी एक नहीं दूसरी आती, मर गई कोई बात नहीं थी, लेकिन जवान लड़के की जो मुझे याद है वो जो है कि मुझे रह रह के उसकी सुध आती है और मेरी छाती पर सांप लौटने लगते हैं, जैसे लगता है मेरी छाती फट जाएगी। पिछले सुख की स्मृति आँखों में क्षण भर एक चमक है लाती। और जैसे ही मैं अपनी पिछली स्मृति याद रख याद करता हूँ कि जब मेरा घर मेरा परिवार सुख में था और जब मैं उसको याद करता हूँ मेरे आँखों में एक चमक आ जाती है क्षण भर के लिए। तुरंत शून्य में गड़बड़ चितवन तीखी नोक सदृश बन जाती, लेकिन तुरंत जो है कि याद आता है कि अरे वो सब चीज़ तो मेरा खत्म हो गया। तुरंत इनकी आँखें जो है कि शून्य में चली जाती हैं और उस तीखी नोक को जो है कि क्या बोलते हैं, तीखी याद से इनका चेहरा जो है कि फीका पड़ जाता है तीखी छाया से, ठीक है। वह तीक्ष्ण धार के समान पीड़ा देने वाली इनको लगती है, ठीक है।